नमस्कार दोस्तों, Fluentlingua में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि कई बार आप जब पढ़ते हैं या सुनते हैं English लैंग्वेज में तो आपके सामने बहुत सारे न्यू वर्ड्स आते हैं जिनके मीनिंग्स आपको पता नहीं, तो आप शायद dictionary में देखते भी होंगे और ज़्यादातर मीनिंग्स जो आपने देखे हैं वो आप भूल जाते हैं। इट्स वेरी कॉमन, सबके साथ ऐसा होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे पूछते हैं कि ये वर्ड्स हम याद कैसे रखें। वैसे बहुत सिंसियर स्टूडेंट होंगे तो वो अपनी डायरी बनाएंगे, उसके अंदर वर्ड्स लिखेंगे, Pronunciation लिखेंगे, मीनिंग्स भी लिखेंगे, सेंटेंसेस भी लिखेंगे, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसा कर नहीं पाते। प्रोफेशनल्स तो वैसे उनके पास टाइम ही नहीं होता। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक बहुत ही आसान तरीका है जो आप अपने सिंपल लैपटॉप या मोबाइल पे कर सकते हैं, जो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। ये टेक्निक जो है वो मैंने खुद भी यूज़ की है और उसके बहुत सारे अच्छे परिणाम भी आए हैं और मैं चाहूँगा कि आप भी ये ट्राई करें और मुझे पता है कि आपको ये कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको एक dictionary जो मैं बता रहा हूँ आपको वो खोलनी पड़ेगी आपके लैपटॉप पर या आपके मोबाइल के ऊपर। ये dictionary जो है वो dictionary dot cambridge dot org, आप dictionary dot cambridge dot org ऐसा टाइप करके जब एंटर करेंगे तो आपका ये पेज खुलेगा, राइट। अभी मान लीजिए मेरे पास तीन चार न्यू वर्ड्स है, मैं उसको याद करने के लिए कुछ सिस्टम बनाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड टॉप के ऊपर यहाँ पर लॉगिन है। ये सिर्फ आपको एक ही बार करना है, एक बार करेंगे तो अपने बाद नेक्स्ट टाइम अपने आप ही वो लॉगिन हो जाएगा। और ये लॉगिन करने में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो एकदम सेफ है और आपको लॉगिन के लिए खुद नया साइन अप करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप फेसबुक या गूगल में लॉग्ड इन है तो वो अपने आप सब डिटेल्स ले लेगा। तो मेरे पास मैं जनरली मैं गूगल में लॉगिन रहता हूँ तो मैं गूगल पर क्लिक करता हूँ। ये अगर आप फेसबुक ज़्यादा यूज़ करते हैं तो फेसबुक पर क्लिक करके भी लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं ये गूगल पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करके मुझे कुछ नहीं करना, वो बाकी सब अपने आप होता रहेगा। मैंने अभी क्लिक किया है और देख आप देख सकते हैं कि मैंने और कुछ नहीं किया, लेकिन मैं यहाँ पर लॉग्ड इन हो गया। मेरा नाम ऊपर टॉप पे आ गया है, Dharmendra Sheth। मतलब मैं यहाँ पे dictionary के अंदर लॉगिन हो चुका हूँ। अभी मुझे क्या करना है, ये dictionary के अंदर ये प्लस देखते हैं आप, टॉप पर ये मिडल में प्लस साइन। तो ये जो है वो dictionary का एक स्पेशल फीचर है, वो dictionary प्लस आप बोल सकते हैं। तो वो फीचर को यूज़ करके आप बहुत सारा आ, काम कर सकते हैं। देख कैसे मैं बताऊंगा आपको। जैसे मैंने प्लस के ऊपर क्लिक कर दिया है, जैसे मैंने प्लस पे क्लिक किया तो मेरा dictionary प्लस पेज जो है वो खुल गया है। अभी क्या कर सकता हूँ मैं, या तो जो dictionary वालों ने खुद अपने लिस्ट जो रखे हैं वो लिस्ट को यूज़ करके मैं vocabulary इंप्रूव कर सकता हूँ, या फिर मेरा खुद का भी कोई मैं लिस्ट बना सकता हूँ। पहले देखते हैं कि लिस्ट कौन से ऑलरेडी दिए हैं उन लोगों ने। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एडवांस है, फिर इंटरमीडिएट लेवल के भी बहुत सारे क्विजेस है, प्राइमरी लेवल की भी बहुत सारी क्विजेस है। तो चलते हैं ऑल वर्ड लिस्ट्स, कैसे वर्ड लिस्ट उन लोगों ने बना के दिए हैं वो पहले देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास बहुत सारे यूनिट वाइज लिस्ट्स रेडी है, एडवांस भी है, आप देख सकते हैं बहुत सारे लिस्ट है, बिगिनर लेवल के भी है। और यहाँ पर नंबर ऑफ वर्ड्स भी लिखे हैं कि ये जो क्विज बनाई है dictionary वालों ने खुद, तो उसके अंदर बिगिनर लेवल पे यहाँ पे ट्वेंटी वर्ड्स है और वो सब वर्ड्स फूड और ड्रिंक के बारे में है। यहाँ पर एजुकेशन के बारे में ट्वेंटी है, अपीयरेंस के बारे में ट्वेंटी है। तो ये सब ऑलरेडी रेडीमेड लिस्ट है। किसी भी एक को हम ट्राई करेंगे। चलिए ये बिगिनर वाला एक खोलते हैं, अपीयरेंस वाला। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया है अपीयरेंस वाला, तो वो क्या करेगा, जो ट्वेंटी वर्ड्स है वो मुझे यहाँ पर दिखाएगा। नोज, तो वो क्या है, the part of your face through which you breathe and smell. उसको आप ब्रिटिश Pronunciation
Nose.
या अमेरिकन Pronunciation दोनों को आप सुन भी सकते हैं।
Nose.
आपको ये याद रखना है, अगर आपने याद रख लिया तो दूसरा वर्ड कौन सा है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला टास्क होगा वो आपको स्टडी करना है। तो ये आपने एक बार स्टडी कर लिया, ये जो भी ट्वेंटी वर्ड्स यहाँ पे दिए एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक आपने स्टडी कर दिया, बराबर। ये स्टडी करने के बाद अभी आपको क्या करना है, आपको अगर डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, आपको टेस्ट करना है तो टेस्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए टेस्ट करते हैं। तो ये मैंने क्लिक किया है टेस्ट योरसेल्फ। ये सिर्फ ट्वेंटी वर्ड्स के लिए जो इनबिल्ट टेस्ट है मैं उसको यूज़ करना हूँ। तो यह यहाँ पर अभी हमारा टेस्ट स्टार्ट हो गया। सबसे पहले टेस्ट आइटम है विच वर्ड और फ्रेज मैचेस द डेफिनेशन। तो ये डेफिनेशन यहाँ पे दिया है, एडजेक्टिव है, use to describe hair that is an orange brown colour. तो ऑरेंज ब्राउन कलर ऐसा अगर हेयर है तो उसके लिए कौन सा वर्ड यूज करते हैं, बराबर। तो चलिए मुझे आ, मालूम नहीं है तो मैं कुछ भी एक लिख देता हूँ। जैसे मैंने लिख दिया रेड। अरे वाह, ये तो अच्छा हो गया, मेरा आंसर करेक्ट निकला। ओके, अभी मैं नेक्स्ट वर्ड देखता हूँ। अभी विच वर्ड और फ्रेज मैचेस द साउंड, तो यहाँ पर ये बोलेंगे और आपको लिखना है कौन सा वर्ड है।
Ear, ear, ear.
तो आपने देखा ये वर्ड कौन सा है, ईयर। तो ये लिसनिंग टेस्ट भी इसके अंदर हो जाता है। फिर तीसरा देखते हैं, विच वर्ड और phrase matches the definition, the thin thread like parts that grow on your head. आपके हेड के ऊपर जो थिन थ्रेड लाइक पार्ट्स होते हैं उसको क्या कहेंगे? मेरे पास तो कम है वैसे, तो वो होता है हेयर। ये मैंने सबमिट किया, करेक्ट आंसर। अभी देखते हैं नेक्स्ट आंसर हम रॉन्ग लिखते हैं, फिर देखते हैं वो लोग क्या करते हैं। तो नेक्स्ट है the part of your face through which you breathe and smell. तो आप ब्रीथिंग कहाँ से करते हैं? आपको मालूम ये नोज ही आंसर है, लेकिन मैं नोज नहीं लिखता, मैं कुछ और लिखता हूँ, जैसे माउथ लिखता हूँ, और देखते हैं कि वो लोग क्या करते हैं। तो उन लोगों ने ये बताया कि मेरा माउथ आंसर गलत है, करेक्ट आंसर है नोज। तो इसी तरह से आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं सब वर्ड्स का। फिर एट दी एंड आपका जो पूरा रिजल्ट है वो भी दिखाएंगे, कितने आंसर्स आपके करेक्ट हैं। आप उसको रिपीट भी कर सकते हैं टेस्ट को, बराबर। अभी मैं जाता हूँ फिर से ऑल वर्ड लिस्ट पे। अभी मुझे रेडीमेड जो भी है हंड्रेड्स ऑफ वर्ड लिस्ट उन्होंने उन्होंने बनाए हैं, वो मेरे को यूज़ नहीं करना। मेरे को तो एक मेरा खुद का वर्ड लिस्ट बनाना है। जो भी वर्ड्स मैं आ, मेरे सुनने में या मेरे पढ़ने में आता है, मैं उसको याद करना चाहता हूँ। तो मैं मैं क्या करता हूँ, एक नया वर्ड लिस्ट बनाऊंगा। तो कैसे बनाता हूँ? तो सबसे पहले मेरे पास चलिए कोई भी रैंडम वर्ड्स ले लेते हैं। पहला मैं लेता हूँ सेरेंडिपिटी। ये नया वर्ड आया है मेरे पढ़ने में या सुनने में, सेरेंडिपिटी।
Serendipity.
और मुझे ये वर्ड याद रखना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर उसका मीनिंग स्टडी कर लूँगा सबसे पहले। एग्जाम्पल सेंटेंस होगा तो वो भी स्टडी कर लूँगा। बाद में यहाँ पर ये प्लस साइन है, आप देखते हैं यहाँ पर प्लस साइन, तो ये जो सेंटर में प्लस साइन है उसको मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्या लिखा है, add this meaning to a word list. तो मैं प्लस करूँगा तो वो पूछेगा कि मुझे कहाँ पर ये वर्ड लिस्ट में डालना है। अगर आपको नया वर्ड लिस्ट, चलिए एक नया वर्ड लिस्ट बना लेते हैं। तो न्यू वर्ड लिस्ट का नाम हम यहाँ पर लिख देते हैं। आज कौन सी डेट है, ट्वेंटी सिक्स जनवरी, तो मैं लिखता हूँ ट्वेंटी सिक्स जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो आज की डेट का मैंने एक नया लिस्ट बनाना चालू कर दिया, बराबर।
अभी उन्होंने बताया कि मेरा जो ये वर्ड है ये 26 जनवरी लिस्ट में आ गया है, बराबर। अभी मैं एक दूसरा कोई वर्ड देखता हूँ। चलिए किसी की, किसी ने गीत गाया और मुझे उनकी आवाज़ बहुत अच्छी लगी, तो मैं बोलूँगा आपकी आवाज़ तो बहुत ही बढ़िया है, उसके लिए वर्ड है मेलिफ्लुअस। तो ये वर्ड मेरे, मुझे नहीं मालूम, मैंने पहली बार ही पढ़ा है या सुना है, तो मैं उसको याद करने के लिए ट्राई करूँगा।
Mellifluous.
उसका मैंने मीनिंग भी देख लिया, Pronunciation भी देख लिया, राइट। उसके बाद में मैं उसको क्या करूँगा, फिर से मेरे वर्ड लिस्ट जो बनाया है उसके अंदर ऐड करूँगा ना, तो मैं फिर से प्लस पे क्लिक करूँगा। ये प्लस पे क्लिक किया और वे पूछ, ये मुझे पूछता है कि मुझे ये वर्ड कहाँ पर डालना है, तो मेरा आज का लिस्ट तो ये है, तो मैं उसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे क्लिक किया अपने आप वो वर्ड उसके अंदर चला गया। एक कोई और वर्ड ले लेते हैं, सेरेंडिपिटी ले लिया, मेलिफ्लुअस ले लिया, कोई, चलिए अभी मैं स्टॉक मार्केट का कुछ पढ़ रहा था, उसके अंदर एक बार बार वो बोलते हैं निफ्टी। तो निफ्टी सुनते ही सब लोगों के दिमाग में वो स्टॉक मार्केट आता है, लेकिन मेरे दिमाग में उसका नॉर्मल English वर्ड जो है उसका मीनिंग आएगा, जो है गुड और प्लीजिंग और इफेक्टिव। अगर कोई छोटा सा गैजेट है, बहुत बढ़िया है, काम भी बहुत बढ़िया करता है, तो मैं बताऊँ this is a nifty little gadget. So nifty, good, pleasing, effective, ये एक वर्ड हो गया। चलिए कोई रैंडम, अच्छा अच्छा अभी हमको स्टोर करना है 26 जनवरी में, वो तो हमने कर दिया, चलिए प्लेस कर दिया। एक और ले लेते हैं, जैसे रैंडम, रैंडम वर्ड ही ले लेते हैं, रैंडम। इसका भी मैंने हम मीनिंग देख लिया, सही तरह से समझ लिया, बाद में इसको प्लस करते हैं, बराबर। कहाँ पर डालना है, 26 जनवरी। कितने लिए हमने, चार ले लिए। चलिए एक फाइनल लास्ट ले लेते हैं, लेते हैं, ये हम सिस्टम बना रहे हैं तो चलिए सिस्टम वर्ड ही ले लेते हैं। ये सिस्टम, उसको भी मैं प्लस पर क्लिक करके ऐड करता हूँ, कहाँ पर, 26 जनवरी वाला लिस्ट जो है वो, बराबर। अभी मेरा 26 जनवरी वाला जो लिस्ट है वो मैंने सेट कर दिया है। जैसे आज नए पांच वर्ड्स मैंने सीखे हैं, अभी मुझे उसको प्रैक्टिस करना है, तो मैं क्या करूँगा, वही वर्ड लिस्ट पे फिर से जाऊँगा। आप यहाँ से भी जा सकते हैं जहाँ पर लिखा है 26 जनवरी, या फिर मैं प्लस में जाके भी कर सकता हूँ। देखो मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से वर्ड लिस्ट जो मुझे दिखते हैं उसमें से go to my word list, तो मेरे वर्ड लिस्ट में जाऊँगा, उसमें जो भी वर्ड लिस्ट है मेरे, उसमें से मैं 26 जनवरी वाला जो है पांच वर्ड्स वाला, वो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, बराबर। ये मैंने सिलेक्ट कर लिया, ये मेरा लिस्ट है खुद का।
जो dictionary ने स्टोर किया है वो हमेशा स्टोर करके रखेगा आपके लिए, जब तक आप उसको निकालेंगे नहीं, बराबर। तो ये मेरा सेट आ गया है यहाँ पे। अभी क्या करेंगे, पहले सब वर्ड्स को स्टडी कर लेंगे। चलिए ये स्टडी हमारा चालू हो गया। सिस्टम वर्ड है, set of connected things, random happening और chosen by chance, nifty, good, pleasing, mellifluous, having a pleasant flowing sound, and serendipity, the fact of finding interesting और valuable things by chance. तो ये पांच वर्ड्स मैंने स्टडी कर लिए। मुझे सुनना है तो मैं सुन भी लूँगा, डाउनलोड करना है तो डाउनलोड भी कर लूँगा अगर प्रिंट लेना है मेरे को, या फिर सिर्फ टेस्ट करना है तो मैं टेस्ट करूँगा। चलिए टेस्ट करते हैं। हमने लिस्ट अभी बनाया है तो इसलिए हमारा रिजल्ट तो हंड्रेड परसेंट आना ही चाहिए। लेकिन अगर आपके पास पुराना लिस्ट है जिसमें ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स आपने ऐड किए हैं, तो हो सकता है आपका तीन चार वर्ड्स गलत भी हो सकते हैं, तो आपको फिर से प्रैक्टिस करने का चांस मिल जाएगा, वो रिवाइज हो जाएगा। तो चलिए पहला वर्ड कौन सा है? Which word और phrase matches definition? A set of connected things और devices that operate together. तो हमने जैसे ये एक सिस्टम बनाया है, बराबर, तो ये सिस्टम हमारा आंसर हो गया। चलिए अच्छा, ये सेकंड, विच वर्ड और phrase matches the definition? Good, pleasing और इफेक्टिव। याद है क्या आपको कौन सा वर्ड है ये? बोल लीजिए। स्टॉक मार्केट याद है ना? ये वर्ड है निफ्टी। चलिए निफ्टी लिखा दिया, अच्छा है, ये भी करेक्ट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड देखेंगे, हैपनिंग, डन और chosen by chance rather than according to a plan. कोई प्लान नहीं है, अपने आप ही होता है। अगर आप आपका कबर्ड खोल के कुछ देख रहे हैं तो उसमें आपको पुराना एक वॉलेट मिल जाता है, तो वो बाई चांस मिल जाता है, right? Something that happens by chance, it is not planned. हो गया वो रैंडम। हमने आज जो वर्ड्स लिए वो भी रैंडम ही लिए हैं। Fourth, having a pleasant and flowing sound. कौन सा वर्ड है आपको याद है? Beginning with M, mellifluous, right. और नेक्स्ट जो है, विच वर्ड और फ्रेज मैचेस द साउंड। अभी यहाँ पर ऑडियो क्लिप है तो वो आपको सुनना है।
Serendipity, serendipity.
तो ये वर्ड है सेरेंडिपिटी, राइट। तो अभी आपका आंसर्स आपको देखना है तो सी माय आंसर्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सब आंसर दिखाएंगे। वेल डन, आपके सही आंसर है सब। अगर गलत होता तो वो भी आपको बता देता। अगर आपको फिर से ट्राई करना है तो फिर से कर सकते हैं। आपको गो अपना पुराना लिस्ट पे जाना है, सब वर्ड लिस्ट पे, तो वहाँ पे भी जा सकते हैं आप क्लिक करके, राइट। तो ये एक जो मेथड है वो बहुत ही पावरफुल मेथड है vocabulary को रिवाइज करने के लिए, याद रखने के लिए। वरना ज़्यादातर अगर मैं वन थाउज़ेंड वर्ड स्टडी करता हूँ तो एक महीने के बाद मेरे पास वन थाउज़ेंड में से हंड्रेड ही रहेगा शायद, बाकी सब तो नए वर्ड चले ही जाएँगे। तो उसको बार बार आपको रिवाइज करना पड़ता है। तो रिवाइज करने के लिए बहुत ही हैंडी और बहुत ही कन्वीनियंट ये टूल है। ये कैम्ब्रिज dictionary वालों ने बनाया है, तो मैं चाहता हूँ कि आप भी उसका यूज़ करें और आपकी vocabulary को इनरिच कर दीजिए। So thank you very much. I am Dharmendra Sheth from Fluentlingua Surat. अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस है तो वो क्वेश्चंस आप मुझे भेज सकते हैं। मेरा नंबर भी आप नोट कर सकते हैं, nine eight two five four four two four one eight. I repeat, nine eight two five four four two four one eight. बहुत सारे लैंग्वेज के वीडियोस हमने बना के रखे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे और हमारी वेबसाइट पे। आप हमारी वेबसाइट भी देख सकते हैं W W W dot Fluentlingua dot com, और हमारी यूट्यूब चैनल भी वही नाम से है, Fluentlingua। इसमें गुजराती, हिंदी, इंग्लिश, ये तीन लैंग्वेज में हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं vocabulary के लिए, Grammar के लिए, Pronunciation के लिए। तो आप देखिए और अगर कुछ भी आपका सुझाव है तो भी हमको भेज दीजिए। धन्यवाद।